सब बढ़िया होंगे तो काफी दिन हो गया एक दो दिन से वीडियो नहीं आ रही थी तो उससे कई लोग कहरे थे वीडियो के लिए बना रहा है देखो आज का पेपर आपने दिया होगा आपको मज़ा आगया होगा कुमाव उनिवस्टी वालों ने जो मेरे से बढ़ा होगा सब्सक्राइब तो मैंने सिर्फ यूटूब में आठ से नौ कोश्चन कर आए थे फाइकोलोजी के उपर जिसमें से आपके पेपर में छे कोशन आ गए थे और मैंने ऐसा देखा कि जो सत्रह मार्स से कोशन देना यहीं साड़े सत्रह मार्स के सेवंटी फाइफ पॉइंट सेवंटी फाइफ उनिए गुए तो उसमें से पांच मैंसे आपको दो करने होते हैं तो पांच मैंसे जो तीन थे ना वो तो डेरेक्ट्ट मेरे पड़ाय हुए टॉपिक से आये और शॉट आंसर में भी तो आये ते आपने देख लिया होगा तो काफी अच्छा लगा होग तो बहुत अच्छा गया है मेरा थोड़ा सा बेकार हो गया क्यूंकि मैं तो सारा टॉपिक पड़के जाता हूं उपर क्या कहते हैं मैंने तो वीडियो सिर्फ सेलेक्टिट टॉपिक की डाली थी कि वह आएगा तो उतना खास भी गया है पर ठीक ही है मतलब अच्छे आएंग यह कुछ लाइन लिखी है आपको कह रहे हो कि यह क्या लिख दिया है तो इसके ओपर आते हैं पहले की को समझ लेते हैं मान लो आप क्या कहते हैं खजाने की खोज में निकले हो सर की पड़ा रहे हो की मतलब तो होता है चाबी मतलब यह तो मुझे पता है की मतलब होता है काथ प्रवाइड करती हैं तो कैसे करती देखो जाने की फोझ में निकले मानलो एक परसं देखोड़ा त्यूंस मौनउ यहां दिया गीता पीता पीता कैसर जो भी हो मतलब जो भी नाम है वो यहां से चलना सुरू करती दिक्षा तो यहां से चलना सुरू करती है और यहां के आती है यह आता है तो उसको क्या मिला दो रास्ते मिलें यहां से एक रास्ता तो यहां जा रहा था एक रास्ता यहां जा रहा था माल दोनों ने चलना शुरू किया अब मानलो कि अब मानलो खजाना सोना यहां पे था और चानी यहां पे था तो दिक्षा को जाना था कहां पे सोने के पास यानि कि उसको कहां जाना था सोना रूमने जाना था तो वो क्या करेगी यहां से चलना शुरू किया उसने तो इस जगह तो कोई रस्ता होगा जो गोल्ड की तरफ जा रहा होगा और यहां पर क्या है सिलवर है तो वो क्या करता है मालो सुजजी निकला भूमने तो इस रास्ते को तो एकशेप्ट करता है ठीक अब यहां हों पर आया फिर लो जूर्जार तो यहां से दो रास्ते फिर जाघे थे एक रास्ता तो आपर करा वहर। तो मैंने इस रास्ते को जो है कट करा और इसको एकसेट करा इसको रिजेक्ट करा अब क्या हुआ यहां पे दो रस्ते आ गए सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दिया है कर दिया और यहां पे इसको यह है tutte कर पहुंचा इसको कर रहे हो दूसरे को कर रहे हो मतलब हर प्रप्वाइंट पर एनलिसिस करनी पड़ रही है तो अगर आप से की पूछा जाए की क्या होता है की या टेक्सोनोमी की एक ऐसा आपको एक पेज मिलेगा जैसे यह पेज मिलेगा आपको की मैं इसमें क्या होगा ना गुरूप ऑप स्टेट्मेंट लिखे होंगे मान लो आ इसा नीटी आपको सीधा मिल जाएंगे यह पेर में होंगे मान लो यहां पर एक लिखा है तो उस एक में कोई एक पॉइंट वन करके एक प्वाइंट यह एक की है एक ऐसा कागज मिलेगा यह उस कागज में क्या होगा ना कुछ स्टेट्मेंट लिखे होंगे जैसे एक स्टेटमेंट तीन स्टेटमेंट स्टेटमेंट पांच स्टेटमेंट यह टेयर में होंगे एक एसी लाइन दिखरी दूसरा वाला विदेखो पेयर है तीसरा वाला भी पेयर है चौथा भी पेयर यह पाँचवा फेर है मतलब आज में आपको group of statement लिखेंगे और उस दूप प्रस्टिंग यानि कि यहां पर्पल यहां पर पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां है यह चार पाउं है पर अधिनाय में क्या करा है है तो यह आपस में क्या है contrasting है तो मतलब pair में तो होंगे बड़ यह तो statement होंगे आपस में contrasting होंगे आप किसी एक को select करोगे दूसरे को reject करोगे और इस point में आके आपको analysis करनी पड़ेगी मान लो आपको एक ऐसा animal मिला जिसकी सरीर पे क्या थे green colored body थी मतलब उसका जो सहीर था वो green color body का था आपको पता चला कि वह जानवर तो green color body का है इस statement को आपने select कर दिया इस वाले को आपने क्या कर दिया reject कर दिया मतलब मुझे पता चला कि उसके पास green colored body है इसका मतलब purple color deck वाली बात ही नहीं है तो मैंने select कर दिया अब यह आपसे क्या कह रहा है go to two यानि इस point के आप analyze करोगे अब आपको और भी statement देखना है आपको पता चला उसकी green colored body है वो आपसे कह रहा है उस animal की green colored body थी तो आप statement नमर दो पर जाओ तो statement नमर दो पर आप गए तो इस वाले पर देखो यह तो क्या है एक select कि आपने इसको reject कर दिया जब आप 2 में पहुंचे तो आपसे कह रहा है has four legs या फिर has eight legs अगर उसके चार पाउं है आपने मान लो इसको select कर कर दिया होगा यानि उसके पास क्या है चार पाउं है फिर वह आपस कहला गोटू 3 तो उसके पास टेल या है नोट एक तो बहुत बढ़िया यह तो मुझे समझ में आ गया यह point की के सुनो एक तो क्या है statement क्या होंगे group में होंगे जोडे में होंगे बहुत बढ़िया इसमेंसे किसी एक को select करोगे एक को reject करोगे बहुत बढ़िया फिर उस point पर आगे मानलो आपने एक को select किया तो उस point पर आपको analysis करनी पड़ यह नहीं करनी पड़ यह आपको पता ज अब आपको किस तरफ जाना है तो अब जहां से समझो तो क्या है एक आगज होगा एक ऐसा पर्चा मिलेगा आपको जिसमें group of statement लिखी होंगी और जो statement होंगी वो आपस में contrasting होगी और या तो वो आपको किसी जीनस पे ले जाएगा या किसी स्पीशी पे ले जाएगा या किसी फाइलम पे ले जाएगा या किसी कहते हैं किसी चीज में भी ले जाएगा मतलब कि आपको पता चल जाएगा कि व कोई जनावर मिल गया मान लो ऐसे यहां पर घिराथा रस्प्रया मैंने इस जनावर को ढूना हां तो मुझे यह मिला मान लगाना यह बाइनमल को यहां आदमी नहीं मतलब की क्या होगी और बोटनी वाले वह यह करते हैं वह लोगो करते हैं तो बोटनी में जो प्लान्ट की की होगी वह अलग होगी किसी जैनेरादी की हो सकती है तो मान लो मुझे यह एनिमल मिला मैं इसको ले गया अब मुझे पता लगाना है यह कौन है तो यह मुझे पता चला कि मान लो इसके शरीर पे बाल है तो बाल से मैं सोचूंगा कि यह मैमल हो सकता है क्या तो मैं मैमल वाली की पकड़ कि मैं रख पाऊंगा नहीं रख पाऊंगा मानलो सारे character मिल गए तो मैं इस animal को उठाके उस group में रख सकता हूं नहीं रख सकता हूं यानि उसकी actual place मुझे पता जल जाएगा मानलो ये नया मिला था तब भी उसके गुण मिल रहे थे मैं इसका कोई नाम दे दूँगा तो taxonomic key क्यों help होती है taxonomic key help होती है characterization के लिए आप क्या करोगे कोई animal को discover करते हो उस animal को आप ले जाते हो और चेक करते हो उसकी कावज में देखते हो कि वह statement किस से match कर रहे हैं जैसे आपको पता चला उसके पास green color body थी आप से कहा go to two में जाओ यानि कि उसके पास देखो यह वाली सटेको यह रस्ता क्या है इन दोनों के लिए common है यह वाला तो यह common जीच इन दोनों में होगी जैसे green-colored body है तो Green cloud बॉडी में हुसके पास चार पांव भी हो सकते हैं मैंने 4 पांव चुने तो इसका मतलब यह वाला Green पाव बॉडी इसकी भी ہوगी इसकी भीुगी तो मैंने चार पाव वाला चुन लिया तो go to three को तीसरे में जाओ तो इसके पास green colored body भी होगी 4 Leg भी या तो उसके पास पूछ हो सकती है तो यह पूछ Yup है अगर पूछ है तो डिरस पैस्टिस है याथने फ़तम कर दिया दिरस पैस्टीस है अगर उसके पास पूछ- नहीं है तो तो इन दो काऊनाया इन मैंने कर मैं यह नहीं चुना है परपल कलर लेग गो टू फॉर चौथे नमर पर आजाओ ठीक हो गया चौथे में आया मुझे पता चला कि चौथे में कहरा है उसके पास्थ कुइंटि हम यह समिया क्ट सब्सक्राइअ कर दीपस्द में करता है अगर उसके पास discuss का ईखसर मि पर अगर उसके पास कान हो जो रहते हैं यह उसके पास कर देले अब आगाने और इसकेफिए नहीं है तो क्या है लगा Student 8 तो की आपको समझ माने कि होता है तो मैं इंट के करता हूं इन लाइनों को लिख लाता हूं ङला तो क्या होता है तो कomina कैसे आपको लगता है पर है आप इसको करौह हें कि की बारे लिए बात नहीं करते हैं तो टेक्स अनॉमी जो हमने तक लिखा ना बोला था उसको एक बार प्वाइंटों में लिख लाया हूं तो आप क्या करना बुप पढ़ना समझना आ जाएगा तो की मैं क्या होगा आपको ऐसा एक पेज मिलेगा बड़िया सा जिसमें ग्रूप आप सब्सक्राइब लिए चीज बताना भूल गया कि इसमें अगर सिंगल सब्सक्राइब लेंगे यानि सब्सक्राइब लिए और ग्रुप अब लोगे और समझति है और किसी बार कर रहा जोडा फिक है जोडा वह सारे जाचुके हैं फरवरी में सीधेस हो जाओ पेपर चल रहे हमारे तो हां क्या कर रहा था है एक पॉइंट है जिसको आप बोलोगे लीड और दूसरे को आप क्या कहोगे पेर को कपलेट तो कह रहा है टेक्स नॉमी की में ग्रूप ऑफ स्टेटमेंट होंगे सिंगल स्टेटमेंट को लीड कह स्टेटमेंट सिर्फ एक को सिलेक्ट करना है अब कह रहे हैं अब यहां से चले इस पॉइंट पर आपको करनी पड़ी कहां जाना है करके फिर आप से कह रहा है अनलिटिकल इनेजर बेजन सिमिलाइटी से यह तो आप में बगाया है बताया है भूर करो आप इस पॉइंट में पहुंचे मानलो आप यहां पर आये तो इस में यहा तो Wanna कंपर आप यह आपस में अलग है तो disimilar से शंवां नहीं आता है तो कोई बात नहीं देखो कोई बात नहीं अन्हीं आता है मैं आपको लगता होगा कि मुझे सब आता है बिल्कुल जोहां वहोगा हूं तो लाकर नुख और समझण आप यहां से आए इस जगें पर आए अब इस जगेंपर आपको दो पोईंट मिले दो वॉयंट में आप कहीं भी आ सकते हो यह पॉइंट में यह यहां पर यहां पर यह आपस में डिसिमिलर भी है ना ठीक है मैं यहां पर आया इस वाले पॉइंट से आप यहां बढ़ो या यहां बढ़ो यानि कि यह वाला जो पॉइंट है इन दोनों के लिए अगर आप यहां पर आपने देखा होगा टेक्स नोमी बॉटनिस्ट भी करते हैं बस वहां पर केस प्लांट का आजाता है तो आपको टेक्स नोमिक की समझ मां आए होगा बहुत ही मजा आए होगा आपने काफी लेक्चर में तो मैंने जो है परसु मेरा भी पेपर है तो मैंने वीडियो बना दिये थैंक यू आपकरते नहीं all the very best मिलते हैं आप से अगली वीडियो मां बाए बाए बाए